Welcome back to channel. I hope you all guys absolutely fine. So guys, जिनका भी ड्रीम है Indian Coast Guard को ज्वाइन करना, उनके लिए बिग गुड न्यूज़ है। जीडी यानी general duty tenth plus two entry के Online Form का notification जारी किया जा चुका है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने notification ओपन कर रखा है। Join Indian Coast Guard और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है। एज Navik और general duty की पोस्ट रहेगी, टेंथ प्लस यानी ट्वेल्थ पास रहेगा और दो दो हज़ार उन्नीस Batch के लिए वैकेंसी आई हुई है। Application will be accepted online आपका 21 टू 31 जनवरी तक आपका, यानी 21 तारीख से लेकर 31 तारीख तक आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेबस, साथ में क्या होने वाला है, फिजिकल मेजरमेंट और आपके ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे, जिसके बाद आपको कोई भी कमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा बट पूरा देख लीजिएगा ध्यान से, और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दीजिएगा। साथ में आगे आने वाली वीडियो की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो जो पहला नंबर पॉइंट है, इसमें यह बताया गया है कि आपकी जो पोस्ट होने वाली है वो Navik जीडी यानी general duty की होने वाली है। देन सेकंड नंबर पॉइंट पे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में डिस्कस किया गया है। इसमें साफ साफ बताया गया है कि टेंथ प्लस टू पास होना चाहिए यानी ट्वेल्थ पास, और आपका ट्वेल्थ में मैथ और फिजिक्स होना चाहिए। इसके अलावा अगर आप आर्ट या बायो से सॉरी आर्ट या फिर किसी और सब्जेक्ट से हैं जिसके अंदर मैथ या फिजिक्स नहीं है तो आप लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं कि इसमें आपका जो रिलैक्सेशन होगा वो किसके लिए होगा। तो आपको बता दें कि पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा केवल एसटी और एससी कैंडिडेट के लिए। और भी उसमें क्या होना चाहिए कि नेशनल लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, फर्स्ट या सेकंड या फिर थर्ड पोजीशन का। उसके बाद थर्ड नंबर में बात किया गया है एज का, इसको ध्यान से सुनिएगा। एज होना चाहिए मिनिमम जो है अठारह ईयर से लेकर ट्वेंटी टू ईयर यानी बाईस ईयर तक। बट आपको ध्यान रखना कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अगस्त उन्नीस सौ संतानवे से लेकर इकतीस जुलाई दो हज़ार एक के बीच में होना चाहिए। इन दोनों चीज़ों को ध्यान रखिएगा, एक अगस्त उन्नीस सौ संतानवे से लेकर इकतीस जुलाई दो हज़ार एक के बीच में होना चाहिए। और अगर आपको रिलैक्सेशन चाहिए तो पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा एससी और एसटी कैंडिडेट्स को, और तीन साल का एज में छूट मिलेगा ओबीसी कैंडिडेट को। उसके बाद चौथे नंबर में बात करते हैं कि सैलरी क्या होने वाली है और बेनिफिट्स क्या होंगे। तो जैसे ही आप लोग ज्वाइन करते हैं तो आपको जो स्टार्टिंग सैलरी होगी वो लेवल थ्री में इक्कीस हज़ार सात सौ यानी कि आपका स्टार्टिंग में होने वाला है। उसके बाद बात करते हैं नंबर फाइव की। तो आप लोग देख सकते हैं नंबर फाइव पॉइंट पे हमको प्रमोशन के बारे में बताया गया है। तो प्रमोशन आपका लेवल आठ में होगा और उस प्रमोशन का नाम होगा, रैंक का नाम होगा प्रधान अधिकारी, जिसके लिए आपको स्टार्टिंग में पे स्केल सैंतालीस हज़ार छः सौ से स्टार्टिंग होगी। देन बात कर लेते हैं अदर बेनिफिट की। तो अदर बेनिफिट का एक अलग से मैं वीडियो बना दूंगा अगर आप लोग चाहेंगे, बट अभी आप लोग देख लीजिए इसमें राशन के लिए बताया गया है जो कि फ्री होने वाला है, क्लोथ और मेडिकल ट्रीटमेंट बिल्कुल फ्री होगा आपके और आपका फैमिली का। साथ में government accommodation self and family के लिए नॉमिकल लाइसेंस फ्री होगा। और यहाँ पे 45 डेज़ का जो लीव होता है और 8 डेज़ का कैजुअल लीव होगा, यानी कि आपका लगभग 2 मंथ की टोटल लीव छुट्टी देने वाला है। और उसके बाद कैंटीन वगैरह का जो पेंशन स्कीम होता है उसका, और यहाँ पे मेडिकल फैसिलिटी आफ्टर रिटायरमेंट का भी मिलेगा आपको। उसके बाद यहाँ पे 6 नंबर पॉइंट पे बताया गया है कि how to apply online, आप लोग आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये दो डेट याद रखिएगा कि 21 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। और आपको अप्लाई करना है इस W W W join Indian coast guard dot government dot in website पे जाके। यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटीज़ बटन मिलेगी जिस पे आपको क्लिक करना है। देन आपको अपना क्या क्या यहाँ पे डॉक्यूमेंट अटैच करना है। इस नोटिफिकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग सिंपली वहाँ से जाके पूरा रीड कर लीजिएगा। उसके बाद अगर आप लोग चाहेंगे तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं एक ऑनलाइन अप्लाई का वीडियो बना दूंगा। देन उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पे 7 नंबर पॉइंट की। सबसे मेन पॉइंट है एग्ज़ाम सेंटर के बारे में। आप लोग कमेंट करते हैं कि हमारा एग्ज़ाम सेंटर क्या होने वाला है, तो सभी लोग बड़े ध्यान से देख लीजिएगा कि अगर किस जोन से अप्लाई करने पे कौन सा एग्ज़ाम सेंटर मिलेगा आपको। सबसे पहले बात कर लेते हैं नॉर्थर्न जोन की। तो इसमें स्टेट देख लीजिए, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा या फिर अदर देन एनसीआर डिस्ट्रिक्ट है, या फिर यूनियन टेरिटरी ऑफ चंडीगढ़ अगर आपका है तो आप लोगों को एग्जामिनेशन सेंटर जलंधर मिलेगा। देन अगर आपका स्टेट उत्तराखंड है तो आपको देहरादून एग्ज़ाम सेंटर मिलेगा। अगर आप लोग राजस्थान से अप्लाई कर रहे हैं अदर देन एनसीआर डिस्ट्रिक्ट से तो आपको जोधपुर ही मिलेगा एग्ज़ाम सेंटर। उसके बाद बात कर लेते हैं कि अगर आपका दिल्ली है या फिर हरियाणा एनसीआर डिस्ट्रिक्ट के अंदर फरीदाबाद है, गुड़गांव है, मेवात है और रोहतक है, सोनीपत है, रेवाड़ी है और यहाँ पे झांझर है, पानीपत है, पलवार है और साथ में भिवानी है एंड महेंद्रगढ़ है, तो आपको जो है तो नोएडा एग्जामिनेशन सेंटर मिलने वाला है। और भी यहाँ पे है यूपी का एनसीआर डिस्ट्रिक्ट हो गया, मेरठ हो गया, गाज़ियाबाद हो गया और गौतम बुद्ध हो गया नगर, और यहाँ पे आपका हापुड़ एंड भगत पथ दिया गया है। तो आप लोग देख लीजिएगा नोएडा ही मिलने वाला है। साथ में अगर आप लोग राजस्थान एनसीआर डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई करते हैं तो आपका अलवर और भरतपुर अगर डिस्ट्रिक्ट है तो नोएडा में ही एग्जामिनेशन सेंटर होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे एक और है जहाँ उत्तर प्रदेश है, तो उत्तर प्रदेश के वा, वाराणसी आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिलेगा।
देन उसके बाद नॉर्थ ईस्ट जोन की बात कर लेते हैं तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि मिज़ोरम हो गया, नागालैंड हो गया, त्रिपुरा हो गया, मणिपुर हो गया, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय एंड सिक्किम या फिर उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बिहार एंड झारखंड वालों को यहाँ पे देख लीजिए गुवाहाटी आपको मिलेगा मेघालय एंड सिक्किम तक वालों को, उड़ीसा वालों को यहाँ पे पैरादीप मिलेगा, पारादीप, और वेस्ट बंगाल वालों को यहाँ पे कौन सा है, हल्दिया मिलेगा, साथ में बिहार एंड झारखंड वालों को कोलकाता मिलने वाला है। उसके बाद बात कर लेते हैं ईस्ट जोन की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं साउथ तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट में आपका बहुत सारे आ रहे हैं, आप लोग इसको देख लीजिए। इसके अंदर जिसका भी आएगा उसको यहाँ पे देख सकते हैं ट्यूटी कोरिन कोरिन आपको मिलने वाला है यहाँ पे। उसके बाद आपको बात कर लेते हैं नेक्स्ट। देन यहाँ पे नीचे आने पर आपको मिलेगा option rest of Tamil Nadu district and union territory of Puducherry, उसके लिए चेन्नई मिलेगा। तेलंगाना वालों को सिकंदराबाद दिया जाएगा, आंध्र प्रदेश वालों को विशाखापट्टनम दिया जाएगा। देन उसके बाद बात कर लेते हैं वेस्ट जोन की, तो वेस्ट जोन में जो मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ के होंगे उनको भोपाल दिया जाएगा। केरला एंड लक्षद्वीप वालों को कोची दिया जाएगा। महाराष्ट्र, दमन एंड दीव एंड दादरा नगर हवेली वालों को मुंबई दिया जाएगा। साथ में कर्नाटका एंड गोवा वालों को न्यू मैंगलोर दिया जाएगा। उसके बाद नॉर्थ जोन की बात कर लेते हैं, west zone, north west zone की, तो गुजरात वालों को Gandhinagar and A N zone की बात करते हैं तो ए एंड एन आइसलैंड वालों को पोर्ट ब्लेयर दिया जाएगा एग्जामिनेशन सेंटर। तो एग्जामिनेशन सेंटर आपका सबका क्लियर हो गया होगा, और बाकी अगर क्लियर ना हुआ हो तो इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप लोग देख सकते हैं। सबसे ज़रूरी चीज़ सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा कि ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, और उसके बाद शॉर्ट लिस्ट होगा आपका जो एप्लीकेशन है, और उसके बाद आपका जो टेस्ट है वो आपका मार्च और अप्रैल 2019 में कंडक्ट कराया जाएगा। The selection process is a follow. अब देख लेते हैं कौन कौन से स्टेप फॉलो किए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया, सबसे पहले आपको पता है हायर परसेंटेज बेस यानी हंड्रेड परसेंट से लिया जाएगा, पहले हंड्रेड परसेंट, उसके बाद नाइन्टी नाइन, नाइन्टी एट, ऐसे आपका Admit Card आएगा। उसके बाद आपका जो परसेंटेज हायर परसेंटेज बेस की वजह से उसके बाद आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, जिसके लिए आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से math, physics, basic chemistry, knowledge, English वगैरह, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग आपके सिलेबस के अंदर होगा। देन उसके बाद आपको उसको क्वालिफाई करने के बाद एग्जाम को पी एफ टी से यानी फिजिकल फिटनेस टेस्ट से गुजरना होगा। तो उसके बाद यहाँ पे सीधा बताया गया है कि फिजिकली चैलेंज जो कैंडिडेट हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं होगा एग्जामिनेशन के लिए। और यहाँ पे बताया गया है कि पी एफ टी जो है तो एग्जामिनेशन रिजल्ट के बाद आपका लगभग टू डेज़ के अंदर हो जाएगा, यानी दो दिन का चांस मिलेगा। उसके बाद आपको फिजिकल में क्या होगा, वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रनिंग होगी सात मिनट सात मिनट में, और बीस स्क्वाट अप्स यानी उठक बैठक और टेन पुशअप्स होंगे जो कि पी एफ टी के अंदर आता है, अपने रिस्क में करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे जो आपका बताया गया है कि शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट जो होंगे उनके मेडिकल एग्जामिनेशन होगा।
और ये कहाँ होगा ये Indian Coast Guard डिसाइड करके आपको बता देगा। और ये सब चीज़ें आपको यहाँ से चेक करते रहना ऑफिशियल वेबसाइट से। और इन्होंने लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाना है यहाँ पे बताया है। अगर आपको ज़रूरत होगी फॉर्म अप्लाई करने के बाद तो आप लोग मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं एक वीडियो बना दूंगा इसके लिए। मेडिकल में आपका क्या चेक होगा आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे हाइट 157 सेंटीमीटर होना चाहिए। देन उसके बाद चेस्ट जो है तो 5 सेंटीमीटर फूलना चाहिए कितना भी हो। और वेट जो है तो 10 कम 10 ज़्यादा चल जाएगा आपके हाइट और एज के अनुसार वेट। और हेयरिंग जो है तो वो नॉर्मल होनी चाहिए। देन यहाँ पे आइज़ के बारे में बात की गई है तो six by six better and six by nine roast होनी चाहिए, रोस्ट होनी चाहिए। उसके बाद टैटू के बारे में बात की गई तो इसमें पूरे में बताया गया कि दो जगह जो है तो परमानेंट टैटू तो कहीं अलाउ नहीं करता, बट दो जगह जो है तो अलाउ करता है, एक हाथ के ऊपरी हथेली के ऊपरी सिरे में और एक अंदर साइड। और उसके बाद यहाँ पे ट्रेनिंग के बारे में बताया गया कि जुलाई अगस्त 2019 में आपका जो ट्रेनिंग है वो I N S Chilka में स्टार्ट किया जाएगा। और यहाँ पे जनरल गाइडलाइन कुछ दिया गया है, इसको आप लोग जो है तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अब अगर कोई डाउट बचता है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे बताया गया कि मोबाइल फ़ोन वगैरह जो एग्जामिनेशन सेंटर है वहाँ पे अलाउ नहीं किया जाएगा। और अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए कमेंट कर दीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा। कोई भी डाउट हो, अगर किसी भी चीज़ पे आपको पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा, मैं तुरंत बना दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आगे आने वाली वीडियोज़ की लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुँच सके। और अगर वीडियो पसंद आया तो इसे भी लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।